राजदानी राची के साथ ही राजदानी राची के कई इलाकों में पेजल संकट की इस्थिती उद्पन हो गई है। जलापूती में आ रही बाधाओं को 10 से 12 दिन के अंदर दूर करने का निदेश दिया है। अन्य था एजनसी के कारी को री साइन करने का निदेश अवियनता प्रमुक को दिया। राची में टेक्स डिफॉल्टर और ओवरलोड चलने वाले वाहनों के खिलाब एक बार फिर से जिला परिवन पदादीकारी के निदेश में बिसेस जाच अवियान चलाया जा रहा है। राची के डलादली चौक और रातू छित में सुबह से चलाए गए अवियान में 200 से ज़्यादा वाहनों की जाच की गई और लखुरुफएये का जुर्माना वसुला गया। साथ ही कुछ वाहनों को भी जब्त किया गया। आपता प्रवंदन विभाकियों से सरहुल पर सुबह यात्रा निकालने की अनुमती दे दी गई है। बिनोवा भावे विस्विद्यालेक के पुर्व कुलपती डॉक्टर रवीन्र नात भगत ने आज राची में पत्रकारों को बताया कि प्रकृति का तहवाद सरहुल चैत्र सुक्र पच्छ तीतिया के दिन मनाया जाता है। उन्होंने बताया कि राची सहर में सरहुल की सुभायात्रा की सुरुवात 1961 में करम तोली से की गई थी। जारकन के राची शहर में सरहुल के सुभायात्रा की शुरुवात सन 1961 में करम तोली के शशी भूशनमानकी जी के आवास के पास से हुई थी। वहां एक सकवा का पेड़ है, वहां पुजा अर्चना के बाद दोगों इसकी शिरुवात किये, इसकी शिरुवात करमचन्द मगजी के नेतितों में, जो उस समय रांशी कोलेज के उपाध्यक्स थे, छात्रनेता थे, छात्रावास के युवाओं और करमटोली के प्रबुध अस्थल को बचाने के लिए कि गए थी, जिसे रामकर के एक सरदार जी ने खरीद लिया था, और वहां विरोध करने पर वहां के तीन लोगों को सीवा बाड़ा, विजदा तिरके और बोलो कुजूर को चुटिया खाने ने जेल भेज दिया था, तो उन लोगों को बचाने बोदीद करेंगे, राची स्थित PIV कार्या लेकर अपरमानी रिसक अरिमर्दन सिंग ने पद्रकारों को बताये कि जहार खन के भी कई चुनिंदा छात्र, छात्राएं राजपाल की मौझूदगी में राजभावंजार का कारक्रम से जुड़ेंगे, राजदानी राची समेट राजजी के विविन हिसो में अधिक्तम तापमान में बढ़ोत्री वी है, बौसम पुर्वानुवान में राजजी के विविन जिलों में अगले 48 घंटों में लूट चलने की समभावना जताई गई है, राची का अधिक्तम तापमान आज 18 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, वहीं डाल्टेन का अधिक्तम तापमान 42.60 डिग्री सेल्सियस पहुँच गया है,